हेलो व्यूअर्स, आज की ये zucchini की ये यूनिक रेसिपी है। इसे हमें पकाना नहीं है, डिफरेंट तरीके से ये हम बना रहे हैं, तो चले बनाते हैं। इसमें हम 5 zucchini यूज़ करने वाले हैं और ये सारे मसाले जो आप देख रहे हैं ये सारे इसमें यूज़ करने वाले हैं। और चिकन कीमा यूज़ कर रही हूँ जो 1 कप है। पहले हम आधी प्याज को बारीक काट कर इसे रख लेते हैं। और ये स्प्रिंग अनियन भी है, ये 3 लेयर ली है, इसे भी काट करके हम बारीक करके रख लेते हैं। और 2 ग्रीन चिली ली है। और ये 5-6 गार्लिक क्लोव्स है, सो इसे भी बारीक काट के चॉप करके रख लेते हैं। और जब हम इतने सारे गार्लिक के साथ इसको कुक करते हैं ना, यकीन जाने बहुत मज़ेदार बनती है। गार्लिक एक अपना टेस्ट होता है, लेकिन जब सोया एंड ऑयस्टर सॉस डालते हैं इसमें, सो बहुत ही मज़ेदार होता है। आप ट्राई ज़रूर करें। अब एक स्मॉल बाउल में हम लोग ऑयस्टर सॉस 1 टेबलस्पून और सोया सॉस 1 टेबलस्पून लेते हैं और 1 टीस्पून इसमें हम ऐड करते हैं black pepper and 1 tablespoon hot sauce and 3 tablespoon tomato sauce के ऐड करते हैं एंड 1 टीस्पून सॉल्ट लेते हैं। इन सबों को हम इकट्ठा कर रहे हैं एक अपना सॉस बनाने के लिए। और ये चॉप्ड गार्लिक जो हमने किया था अब इसमें भी ऐड कर दे रहे हैं। और ये ग्रीन चिली और रेड चिली भी हमने चॉप करके रखा था, वो भी ऐड कर दिया। और अब एक वॉक लेते हैं और उसमें 4 टेबलस्पून ऑयल के डालकर ये जो हमने अनियन चॉप करके रखा था इसके फ्राई करना शुरू करते हैं। अब ये ब्राउन हो गया है, अब इस पर हम कीमा ऐड कर देते हैं। इसे थोड़ा सा पकाने के बाद थोड़ा भुन जाए, सो इसे मीडियम टू हाई फ्लेम में भून रहे हैं ताकि थोड़ा सा ब्राउन हो जाए ये भी। अब जो हमने अपना सॉस ऐड बना के रखा था अब इसमें ऐड कर देते हैं। अब इसे हम 10 मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम में पका रहे हैं ना, तो ये पकता भी जा रहा है और अच्छा इसका पानी भी सूख जा रहा है और अच्छा एक फ्राई लुक आ जा रहा है। तो अब हम इसे ढक्कन ढक कर बिल्कुल लो फ्लेम में छोड़ देते हैं जब तक हम zucchini रेडी करते हैं। दूसरी तरफ अब zucchini को हम पील करते हैं, छिलके उतार कर बारीक बारीक इसकी कटिंग करने लगे।
सो हम इसकी लेयरिंग बहुत बारीक बारीक करने वाले हैं क्योंकि इसे पकाना बिल्कुल नहीं है, इसे हम स्टीम करने वाले हैं, जो जल्दी पक भी जाएगा और बहुत टेस्टी बनता है ये। मसाले भी देखें बहुत ही कम, कुछ ऐसा मसाला नहीं है, लेकिन आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करना इसे और बताना कैसा लगा। अब इसे हम पानी में सॉल्ट डाल कर इसे भिगा दिया थोड़ी देर के लिए, 3-4 मिनट के लिए, ताकि इसके अंदर सॉल्ट आ जाए, क्योंकि अब हम इसमें और सॉल्ट डालने वाले नहीं हैं। फिर इसे इस पानी को हम निकाल लेंगे। हाँ, हम अब इसे रिंस करके देखिए, हमने इसे रिंस कर लिया और अब स्टीमर में डालकर इसे थोड़ी लाइक 3-4 मिनट के लिए इसे स्टीम देते हैं। देखें तैयार हो गया ये। हाँ, अब इसे स्टीमर से निकाल लेते हैं। तो अब जी ये हमारा कीमा मसाला रेडी हो गया था। हम इसमें ऐड करने लगे हैं स्प्रिंग अनियन जो हमने काट करके रखा था पहले से। और अब आते हैं सर्विंग की तरफ। सो सर्व करने के लिए रेडी हो जाएं। सो इसे एक बाउल में डालते हैं क्योंकि ये पूरा पक चुका है। सॉल्ट हमने पहले इसमें डाल दिया था, इसमें कुछ और डालने की ज़रूरत नहीं थी। अमूमन हम लोग सब्जियों को बहुत पका लेते हैं। सो ये देखें, ये 3 मिनट में ही हो गया था। सो इसमें ना कुछ मसाला लगा और ना बहुत पका, बहुत अच्छा लुक लग रहा है इसका, देखें। तो एक तरह से ये zucchini की गार्निशिंग है, लेकिन ट्रस्ट मी बहुत मज़ेदार बनता है ये। इसमें आप अगर बहुत ऐड करना चाहें प्लेन राइस के साथ खा सकते हैं, मगर ये एक फुल्ली आपका एक मील है। ये बहुत ही लो बजट में बनने वाली यूनिक डिश है। आप ट्राई ज़रूर करें और बताएं कैसी लगी। और अगर मेरी डिश अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching.
सभी टेस्ट करके देखते हैं। देखें कितनी सॉफ्ट है और बहुत मज़े की बनी है। तो दिल चाह रहा आप सबों से शेयर करूँ। और ये एक आदमी के लिए बहुत इनफ है और बहुत अच्छा है, एक फुल मील है। सो लंच में ले सकते हैं, डिनर में ले सकते हैं। Okay then, bye.